Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं अपने Current Affairs की सीरीज में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। एग्जाम में आप देने जाओगे ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। क्या है ये topic? That is books and authors related to 2023। तो टोटली Updated लेक्चर है। जो भी बुक्स अभी न्यूज़ में हैं उनके ऑथर पूछे जाते हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में हैं और एग्जाम में आपके कमिंग एग्जाम से पूछे जाएंगे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सबसे पहली बुक के सामने, that is आप देख रहे होंगे सूर्या वंशम। ठीक है, तो देख सकते हैं सूर्या वंशम जो लिखा हुआ है। पहली बात, ये बुक क्यों न्यूज़ में आई? ये न्यूज़ में इसलिए आई क्योंकि इसके जो ऑथर हैं वो तमिल राइटर हैं, जिनकी इमेज यहाँ पर बनी हुई है, जिनका नाम आप देख सकते हैं शिवा संकरी। ओके, तो शिवा संकरी जो है उनको ये अवार्ड मिला है। किस चीज़ का अवार्ड मिला है इस बुक के लिए? उनको मिला है सरस्वती सम्मान 2022 और ये एक तमिल राइटर है। ठीक है, तो तमिल राइटर को सरस्वती सम्मान मिला है उनकी बुक के लिए। तो ये बुक आपसे डायरेक्टली पूछी जाएगी कि इसके ऑथर कौन है, तो ये आपको याद रखना है। या तो ये भी पूछ सकते हैं आपसे कि सरस्वती सम्मान जो है वो किसको मिला हुआ है, ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। ओके, सेकेंड इंपॉर्टेंट बुक जो न्यूज में है वो है that is पागल खाना। ओके, सो पागल खाना की बात करें तो ये इसलिए न्यूज में है क्योंकि इस बुक को भी याद रखिएगा अवार्ड मिला है, व्यास सम्मान 2022 मिला है इस बुक के ऑथर को। और इसके बुक के ऑथर जो है वो हिंदी राइटर जिनका नाम है ज्ञान चतुर्वेदी। तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जो हिंदी ऑथर हैं उनकी बुक है पागलखाना, जिसके लिए उनको व्यास सम्मान 2022 में अभी मिला है। तो आप कहेंगे सर 2022 का ये अवार्ड आप बता रहे हो, एक्चुअली ये अभी 2023 में मिला है, अवार्ड 2022 का है, बट ये दोनों ही अवार्ड, चाहे मैं सरस्वती सम्मान की बात करूं चाहे मैं व्यास सम्मान की बात करूं, ये रिसेंट मिले हैं। ओके, अभी की मैं बता रहा हूं, मार्च की न्यूज़ दे रहा हूं आपको। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं साहित्य अकेडमी अवार्ड 2022, ये भी अभी रिसेंटली दिसंबर में ही एंड ऑफ दिसंबर मिले हैं और ये अवार्ड्स भी इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारी लैंग्वेजेस में बहुत सारी बुक को मिले हैं ये अवार्ड उनके ऑथर्स को, बट इसमें इंग्लिश और हिंदी याद रखना है। इंग्लिश के लिए all the lives we never, okay याद रखिए all the lives we never ये बुक का नाम है और इसके ऑथर जो है वो याद रखिए अनुराधा रॉय जो है उनको मिला है। ठीक है, साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। तो आपसे ये नहीं पूछेंगे साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है कि नहीं, सीधा पूछेगा all the lives we never इसके ऑथर कौन है, तो आंसर वुड बी क्या, that is Anuradha Roy. और हिंदी के लिए याद रखिए बद्री नारायण जी को मिला है साहित्य अकेडमी अवार्ड, उनकी बुक थुमड़ी के थुमड़ी के शब्द, रिमेंबर। सो पूछा जाता है थुमड़ी के शब्द के ऑथर कौन है, तो याद रखना बद्री नारायण, ये पूछा जाएगा। ओके, तो ये दोनों भी बुक्स इंपॉर्टेंट हो जाती हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से। आगे अगर मैं बात करूं, देखिए ये क्वेश्चन बहुत लोग मेरे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करते रहते हैं, बुकर प्राइस में बड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं, तो मैं आज क्लियर किए दे रहा हूं आपको। बुकर प्राइस 2022 में अगर क्वेश्चन आता है कि इंटरनेशनल बुकर प्राइस किसको मिला है 2022 का रिसेंटली, तो याद रखना आपको टॉम ऑफ सैंड ये बुक का नाम है, ये ऑथर है, ये बुक है, इनके ऑथर है जैसे रिटर्न है उनका नाम क्या है, गीतांजलि श्री। ठीक है, इनको मिला है। ठीक है, कौन सा अवार्ड, इंटरनेशनल बुकर प्राइस 2022।
तो ये तो ये पूछ लेंगे कि इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2022 किसको मिला है, तो आंसर होगा गीतांजलि श्री। या पूछ लेंगे टॉम ऑफ सैंड किसने लिखी है, तो गीतांजलि श्री ने लिखी है। इसको कन्वर्ट भी किया, ट्रांसलेट किया गया है, ठीक है, किसने किया है, देशी रॉकवेल जो है उन्होंने इसको ट्रांसलेट किया इंग्लिश में। ओके, तो ये भी याद रखना है आपको। अब अगर क्वेश्चन आता है बुकर प्राइज 2022 किसको मिला है, इंटरनेशनल वर्ड नहीं लगा रहता है, तो ये आता है, तो श्रीलंका के ऑथर है, ठीक है, उनकी बुक है the seven moons of Maali Almeida. Okay, ये बुक का नाम है और जो ऑथर है उनका नाम देख सकते हैं करुणा तिलक, ठीक है, तो याद रखिएगा शेहन करुणा तिलक जो है उनको ये, अ, अवार्ड मिला है, ये दैट इज बुकर प्राइज 2022, और किस चीज़ के लिए मिला है, ये उनकी बुक के लिए। तो कंफ्यूज मत होना, दोनों बुक मैंने आपको बता दी है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे हैं इस बुकर प्राइज पर। चलिए आगे बताते हैं और कौन सी बुक न्यूज़ में है। अगर आता है आज़ाद, ये बुक का नाम है आज़ाद, ये बुक किसकी ऑटोबायोग्राफी है, किसने लिखा है, ठीक है, तो कुछ लोग सोच सकते हैं सर एपीजे अब्दुल कलाम हो सकते हैं या मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद हो सकते हैं, ठीक है, तो ये सब नहीं आंसर। इसका करेक्ट आंसर जो है गुलाम नबी आज़ाद, आपको पता होगा ये सीएम भी रह चुके हैं जम्मू एंड कश्मीर के, इनकी ऑटोबायोग्राफी दैट इज आज़ाद, तो ये याद रखना, आज़ाद आपसे पूछी जा सकती है, अभी न्यूज़ में भी बहुत चल रही है ये बुक। ओके नेक्स्ट, अब ये थोड़ा पॉलिटिकल हो जाती है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी की बुक है, ठीक है, उनकी बुक है, उन्होंने नहीं लिखी है, बट बुक का नाम है Modi shaping a global order in flux. Okay, तो क्वेश्चन आ सकता है, क्यों नहीं आ सकता है, क्योंकि न्यूज़ में है। इस बुक को इनॉग्रेट लॉन्च किया है जेपी नड्डा ने, जो बीजेपी के प्रेसिडेंट भी हैं। इस बुक के ऑथर मेरा मानना है नहीं पूछा जाएगा क्योंकि लॉन्च जिसने किया है शायद हो सकता है कि जेपी नड्डा ने भी रिसेंटली बुक लॉन्च की, उसका नाम क्या है, या तो इस बुक को किसने लॉन्च किया है, तो आंसर जेपी नड्डा होगा। इसके ऑथर जो हैं याद रखिए सुजन चिनॉय, विजय और उत्तम कुमार सिन्हा जो है ये इसके ऑथर हैं। बट ऑथर के आने के चांसेस कम है क्योंकि दो तीन ऑथर हैं, जब एक ऑथर होता है तो क्वेश्चन ज़्यादा चांसेस रहते हैं, बट स्टिल एक बार गो थ्रू आप कर लेना। ओके चलिए नेक्स्ट बुक पर आते हैं। बुक है the Indian struggle for independence Gandhian era. बड़ा ही मॉडर्न हिस्ट्री टाइप की बुक लग रही होगी, बिल्कुल सीधा क्वेश्चन आएगा। इसके ऑथर कौन है? इसके ऑथर है P Jyoti Mani and G Balan. Okay, याद रखिए फॉर्मर जस्टिस भी रह चुके हैं, ज्योति मनी, दैट इज ज्योति मनी जो है वो जस्टिस भी रह चुके हैं। ओके, तो इनकी ये बुक है, तो जस्ट रिमेंबर मॉडर्न हिस्ट्री की याद रखना है, ज्योति वगैरह के नाम से आप याद कर सकते हो। ये ट्रिक बता रहा हूँ मैं आपको याद करने की। देखिए नेक्स्ट है इरफान खान, जिनकी अब अब नहीं रहे हमारे बीच में, बड़े फेमस एक्टर हैं। Irfan Khan a life in movies, ये इनकी बुक का नाम है। इस बुक को लिखा किसने, ऑथर कौन है? शुभ्रा गुप्ता। तो याद रखना शुभ्रा गुप्ता जो है ऑथर है। बड़ा स्टैटिक बता रहा हूं, बट मैं आपको गिनती से 15 से 20 बुक्स बताऊंगा, उन्हीं में से क्वेश्चन आएंगे, तो ज्यादा और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, सिर्फ ये लेक्चर देख के चले जाना, एग्जाम में क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। ओके नेक्स्ट है coaching beyond, okay my days with Indian cricket team, बड़ी फेमस है, क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा देख सकते हैं। महेंद्र सिंह धोनी आपको दिख रहे होंगे इसमें फ्रंट में बुक के कवर में। ओके, इसके ऑथर जो है वो है आर कौशिक और आर श्रीधर, तो याद रखिएगा आर आर के नाम से याद रखिएगा, दोनों आर आर हैं, दैट इज कौशिक और श्रीधर जो है वो इसके ऑथर हैं। ओके, तो इसके भी चांसेस बहुत ज़्यादा हैं एग्जाम में पूछे जाने के।
नेक्स्ट है एक नॉवल है पायरे, याद रखिएगा। तो पायरे जो है एक नॉवल है। अब ये न्यूज़ में क्यों आ गई? ये न्यूज़ में इसलिए आ गई क्योंकि अभी इंटरनेशनल बुकर प्राइज के लिए शॉर्टलिस्ट हुई है, नॉमिनेट हुई है ये बुक, तो ये न्यूज़ में आ गई। नॉवल जो है न्यूज़ में आ गई। तो यार एक पूछा जाता है ये नॉवल पायरे किसने लिखी है, तो नाम से ये पी से पायरे और पी से ही पर्सन का नाम है, पेर, पेरुमल मुरुगन, याद रखिए पेरुमल मुरुगन। तो याद रखिए पी से ही है, तो शायद आप ऑप्शन देख के पहचान जाओ। याद रखना इतने सारे नाम है, याद तो कर नहीं पाओगे, मैं आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, सिर्फ ऑप्शन देख के पहचाने की ट्रिक्स बता रहा हूँ आपको, ठीक है। नेक्स्ट अब देखिए ये आपके फेमस छत्रपति शिवाजी महाराज, इनकी बुक है। अभी रिसेंटली इसको किस, किस इसके ऑथर कौन है? इसके जो ऑथर है जो अभी करंट में जो भी बुक लॉन्च हुई है उसके नाम है श्रीमंत कोकटे। ओके, नाम से पता चला महाराष्ट्रियन लग रहे हैं आपको, बिल्कुल, तो ऑप्शन देख के आप पहचान सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट बुक पर आते हैं। नेक्स्ट बुक है बिपिन, बिपिन रावत का नाम आपने सुना होगा, इनकी भी डेथ हो चुकी है। Bipin the man behind uniform, ठीक है, इनकी इमेज आप देख सकते हैं, ठीक है, सीडीएस रहे हैं हमारे, ये सबसे पहले सीडीएस रहे हैं ये। ओके, इनकी बुक, ये बुक किसने लिखी है? रचना बिस्वत रावत। तो रावत के नाम से याद रखना, रचना रावत के नाम से आप याद रखना, तो आपका विपिन रावत का नाम था तो रचना रावत, ऐसे आप याद कर सकते हैं। तो ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है, ये भी एग्जाम में चांसेस इसके ज़्यादा हैं इस बुक के। ओके, नेक्स्ट है Mundaka, that is Mundaka Upanishad. Okay, so Mundaka Upanishad ये क्यों न्यूज़ में है? ये Mundaka Upanishad the gateway of eternity इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि इसको देख सकते हैं आप लॉन्च किसने किया है, रिलीज किसने किया है, देश के वाइस प्रेसिडेंट जिनका नाम क्या है, दैट इज जगदीप धनखड़ जो है, जो देश के वाइस प्रेसिडेंट, उन्होंने लॉन्च किया है। इस बुक को लिखा है करण सिंह ने। ओके, तो करण सिंह की बुक है, तो याद रखना है मुंडक उपनिषद के नाम से, that is the gateway of eternity. Okay, next book पे आते हैं, दैट इज विक्ट्री सिटी। ये पूछा आएगा, ये बहुत फेमस है, डन मानो एग्जाम में आएगा। विक्ट्री सिटी, इसके ऑथर कौन है? आंसर है सलमान रश्दी। ओके, सो सलमान रश्दी जो है वो ऑथर है किसके? विक्ट्री सिटी के। तो विक्ट्री के नाम से याद रखना, सलमान खान को विक्ट्री मिल गई है, ऐसे याद कर सकते हो, ट्रिक तो बनानी पड़ती है। Next again very important important books बता रहा हूं मैं, एग्जाम में जो आएंगी ना सिर्फ उसी पे डिस्कशन कर रहा हूं मैं। नेक्स्ट है अंबेडकर अ लाइफ, अंबेडकर की बुक आ सकती है। शशि थरूर बड़े फेमस है, कांग्रेस मैन है, आपने देखा होगा, ये बहुत फेमस है ये, ठीक है। तो शशि थरूर की बुक है that is Ambedkar life. Okay, next आते हैं forks in the road, my days at RBI and beyond. तो माई डेज इन आरबीआई, तो ऑफकोर्स फॉर्मर आरबीआई गवर्नर रहे होंगे, बिल्कुल, इनका नाम है सी रंगराजन जो इस बुक के ऑथर हैं। ओके, तो ये भी आने के चांसेस हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि सब न्यूज़ में चल रही है, पंद्रह बीस ही न्यूज़ में रहती हैं, उनको फाइंड आउट करना डिफिकल्ट होता है, इसलिए मैं सारी एक लेक्चर में ले आया हूँ। नेक्स्ट है फॉर्मर सीजीआई जो रहे हैं, आपका नाम सुना होगा, chief justice of India Ranjan Gogoi, अब तो राज्यसभा के नॉमिनेटेड मेंबर हैं, ओके, राज्यसभा के एमपी भी हैं। ओके, इनकी इन्होंने अभी एक बुक लॉन्च की, इसका नाम था chief minister diary number one. Okay, तो क्वेश्चन पूछा गया चीफ मिनिस्टर डायरी नंबर वन, ये बुक है क्या, बताए तो आपको। जो असम के सीएम है उनका एक साल का टेन्योर हो गया, तो उन्होंने एक साल में क्या क्या किया वो सारी चीज़ें इस बुक में बताई गई है। तो आपसे पूछा जाता है ये किस सीएम के बारे में बुक है जिसका नाम है चीफ मिनिस्टर डायरी नंबर वन, तो इसमें नाम तो पता ही नहीं चल रहा है सीएम का नाम, तो याद रखिएगा असम के सीएम है हेमंत बिस्व शर्मा। ओके, तो बिस्व शर्मा जो है, हेमंत बिस्व शर्मा, उनकी ये बुक है, ठीक है। उनकी मतलब उसके बारे में उन्होंने एक साल में क्या क्या किया उसके बारे में इस बुक में मेंशन है और उसको लॉन्च किया है चीफ जस्टिस जो रह चुके हैं रंजन गोगोई जी ने, इसलिए न्यूज़ में बहुत थी। ओके, नेक्स्ट आते हैं, ये क्वेश्चन बहुत आएगा, डन मानो आएगा, from dependence to self reliance, बिल्कुल आत्मनिर्भर की बात कर रहा है। क्वेश्चन डन आएगा कि किसकी ये बुक है, तो आंसर याद रखिए ट्वेंटी गवर्नर रहे हैं आरबीआई के, नाम है बिमल जलान। ओके, सो बिमल जलान जो है इनकी बुक है फ्रॉम डिपेंडेंस से लेके हम सेल्फ रिलायंस की ओर मूव कर रहे हैं, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। अगली है Delhi university celebrating 100 glorious year. Okay, अब ये बुक के ऑथर कौन है? इसके बुक के ऑथर है हरदीप सिंह पुरी, नाम सुना होगा इनका, मिनिस्टर है एट प्रेजेंट मोदी गवर्नमेंट में, इनकी ये बुक है तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के नाम से आपको याद रखना है। नेक्स्ट है Nalanda until we meet again, Nalanda until we meet again, Nalanda university सुना होगा आपने कहां पर है। ओके, अब इसके कौन है? गौतम बोर, तो नाम से पता चला नालंदा है, बिहार होगा, गौतम बुद्ध का नाम सुना होगा, तो गौतम बोर, ये ट्रिक बना सकते हो आप याद करने के लिए। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है मिरेकल्स ऑफ फेस योगा, बिल्कुल फेस योगा करना चाहिए आपको, जिससे आपको आपके फेस में फैट जमा नहीं होगा। ओके, तो मिरेकल्स ऑफ फेस योगा, इसके ऑथर कौन है? मानसी गुलाटी। ओके, तो रिमेंबर पूछा जाएगा आपसे कि इसके ऑथर कौन है, तो answer would be Mansi Gulati. Next पे आते हैं। नेक्स्ट है और लास्ट है, देखो मैंने जितनी बताई है ना मैं ज़्यादा नहीं बताता हूँ, मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट बताता हूँ जो एग्जाम में आएगी ही आएगी और Current Affairs से रिलेटेड है। और लास्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है द चिपको मूवमेंट, सुना होगा आपने, the Chipko movement a people's history, और इस बुक के ऑथर है पाठक जी, जिनका नाम है शेखर पाठक। तो ये थी इंपॉर्टेंट बुक्स जो मैंने 2023 की बहुत सिंपल वे में बता दी हैं। एक बार रिवाइज कर लेना, पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जाके पीडीएफ डाउनलोड कर लेना और वहां पर आपको ये इजीली एक बार गो थ्रू करके चले जाना। इन्हीं में से क्वेश्चन आपको, अगर आपका पेपर अगर फॉर एग्जांपल अगले तीन महीने बाद है तो आपको इसमें ज़रूर हेल्प मिल जाएगी। और नई बुक्स आएंगी तो मैं अगला फिर से लेक्चर बना दूंगा। अभी के लिए अभी रिसेंट जो एग्जाम चल रहे हैं उसमें ये आने के चांसेस ज़्यादा हैं, जैसे जो जून जुलाई तक पेपर है उसमें इन्हीं बुक से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर लेक्चर होता है कंप्लीट। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। बहुत सिंपल वे में मैं चीज़ों को बताता हूँ, टाइम पास नहीं करता हूँ। दस पंद्रह मिनट का भी लेक्चर रहता है तो पंद्रह मिनट में आपको सारी नॉलेज दी जाती है। अगर आपको इनिशिएटिव पसंद आ रहा है तो अगर आप कुछ डोनेट करना चाहते हैं, मैं फिर से बता दूं, इट्स अ वॉलंटरली कॉन्ट्रीब्यूशन। अगर आप करना चाहते हैं, अगर केपेबल हो, आगे चल के भी कर सकते हो आप, कभी जॉब लग जाए तब आप कर सकते हो। अगर आपको करना हो तो आप हमारे चैनल पे आप चाहो तो फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम आप कर सकते हो, just for the contribution of the channel. Okay, that is voluntarily, capable हो गए तो आप कर सकते हो। नेक्स्ट मैं आपके नोट्स के बारे में आपको बता दूं, अगर आप हमारे नोट्स बाय करना चाहते हो, Handwritten Notes जो कि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके, तो आपको ये नोट्स मिल सकते हैं। आप इन नोट्स को ऑर्डर करना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन है, हर सब्जेक्ट के नोट्स, Current Affairs से लेके स्टैटिक जीके से लेके यूपीएससी प्रीलिम से लेके सारे नोट्स अवेलेबल हैं। आप एक बार कॉन्टैक्ट करिए, आपको नोट्स मिल जाएंगे। क्लासेस चाहिए, जिस तरह मैं पढ़ाता हूँ एकदम टॉपिक वाइज, टाइम वेस्ट नहीं करके, तो उस तरह की क्लासेस आपको चाहिए, कम टाइम पे ज़्यादा पढ़ना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है, तो एक बार एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, Dewashish क्लासेस, वहाँ पर आपको मेरे सारे लेक्चर्स अवेलेबल हो जाएंगे।
आप अगर कोई क्वेरी लेना चाहते हैं कॉल करिए, मैं आपको गाइड भी करूंगा किस तरह प्रिपरेशन कर सकते हैं। कोई भी कोर्स हो, स्टेट सर्विसेज का हो, यूपीएससी का हो, उड़ीसा का हो, वेस्ट बंगाल, जम्मू एंड कश्मीर, आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करिए। उत्तराखंड मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा कि किस तरह साउथ के एग्जाम्स हो, तेलंगाना के हों, ठीक है, कर्नाटका के हों, एक बार आप कॉन्टैक्ट करिए, आपको नोट्स प्रोवाइड करेंगे, आपको क्लासेस प्रोवाइड करेंगे और आपको एग्जाम ईजिली क्रैक हो जाएगा। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, मेहनत पसंद आ रही तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप इतना भी करते हैं तो ये भी हमारे लिए एक कॉन्ट्रीब्यूशन है। Please do like our video और ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आप क्या चाहते हैं और आपका कोई टॉपिक हो। हम स्टैटिक जी के बहुत सारे टॉपिक्स लाते रहेंगे। तो क्या आप चाहते हैं प्रीवियस थ्री मंथ्स की Current Affairs में एक सिंगल लेक्चर में ले आऊँ तो कमेंट बॉक्स में आप बताइए मुझे, मैं वो लेक्चर आपके सामने लेके आऊँगा। जो भी आप चाहते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए और आप नहीं भी करेंगे तो मेरे दिमाग में जो भी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स है वो मैं लाता रहूँगा। एमसीक्यू सीरीज़ भी हमारी चलती रहेगी, प्रैक्टिस चलती रहेगी जिसमें आपको एग्जाम ईजिली क्रैक हो सके। पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। ओके, अगर आपको नहीं मिलता है लिंक कोई बात नहीं, आप कमेंट कर सकते हैं, मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा कमेंट आपका। इवन आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं अगर आपको पीडीएफ नहीं मिल पा रहा उसका तो। ओके, पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल होता है। Thank you.